अगर Google Chrome पे side notification से आप परिशान है तो आपको एक setting करने परेगी जिससे आप इस side notification से बस सके तो आईए हम आपको बताते हैं Google में जैसे आप open किजिएगा यहाँ site पे three buttons है इस पे click करेंगे click करने के बाद से आप यहाँ पे setting में जाएंगे setting पे click करने के बाद आपको कुछ इस तरह से sites उपन हो जाएगा बगल में setting का option होगा यहाँ पे click करेंगे तो यह खुल जाएगा और अगर पहले से खुला हो तो कोई बात नहीं है तो आप इस तरीके से setting में चले जाएंगे और जाने के बाद से जाने के बाद से आप यहाँ पे corner में private and security का option आएगा आप देख लेंगे कभी किसी में नीचे भी आ सकता है कहीं उपर आए यह प्राइवेट एंड security का option आएगा इस पर आप क्लिक करेंगे जैसी आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ देखिए यहाँ प्राइवेट एंड security का सारा options open हो गया अब आप यहाँ पे आपको ढूंडना है कि वो notification कहां से आ रहा है तो सबसे पहले आपको जाना है यह देखिए site setting में यह window 10 है इसका function कुछ अलग है और सारे window 8 window 7 में अलग option दिखाता है यहाँ पे आपको site setting में जाना है site setting दिख रहा है आपको यहाँ पे site setting में corner पे क्लिक करेंगे तो फिर यह option खुलेगा यहाँ पे आपको मिलेगा notification यह bell icons का notification है यही आपके chrome पे बार बार आपको site से आके disturb करता है तो आप इस notification को on करेंगे on करने के बाद से देखिए मैंने अभी अभी यहाँ से सब कुछ हटाया है मुझे बहुत सारी problems आ रही थी तो मैंने सोचा आपको लिए भी एक यह video बना दू क्योंकि इसमें भी बहुत सारे लोगों को problem आ रही होंगी देखिए यहाँ पर जो allow है यह सारे notifications है जो मेरे allow है आपको बहुत सारण यहाँ नोटिफिकेशन दिखाई देंगे अगर आपको यहाँ से हटाना है तो देखिए यहाँ पर more पर यहाँ वी एक three buttons है इस पर click करेंगे तीन option आता है block का edit का remove का आप यहाँ तो उसे block कर दें यह block करते हैं देखिए यह जो है उपर वाले option यहाँ पर block में चलाया यानि की notification ब्लॉक हो गई अब आपके chrome browser पर कोई notification नहीं आएगा यहाँ तो आप उसे यहाँ से allow भी कर सकते हैं फिर notification अन लाएगा और या तो आप उसे remove कर दें यहाँ remove option है remove कर दीजिएगा तो आपको वो notification नहीं आएगे और आपको जिस notification की आओ सकता है उसे छोड़ दे आती रहेगी मगर आप चाहते हैं कि कोई भी notification नहीं आए तो आप यहाँ पर देखिए एक उपर ही option दिया हुआ है इसे आप अगर notification को off कर देंगे तो आपके सारे notifications off हो जाएंगे तो आपको किसी परकार की कोई notification नहीं आएगी तो अगर आप चाहते हैं कि कोई notification ना आए तो आप यहाँ से direct off कर दे मगर आप चाहते हैं कि अगर कुछ notifications आए कुछ notification ना आए तो आप उसे allow कर दे और जिससे चाहें उसे आप यहां से remove और block कर सकता है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्रिजी से सब्सक्राइब करें बेल आइकन प्रेस करें लाइक, कॉमेंट और सब्सक्राइब करें थैंक यू